Hello friends, I welcome you all to my channel Smile Please. तो आज डिस्कस करने वाले हैं हम लोग class 8 के साइंस यानी कि विज्ञान Subject के बारे में, उसका नया syllabus क्या है और ऑनलाइन क्लासेस के बाद क्या चेंजेस आए हैं इस बार, क्योंकि इस बार भी ऑनलाइन क्लासेस ही चल रहे हैं बच्चों के। तो CBSE Board ने उसमें क्या चेंज किया है और क्या क्या Subject में हर एक टॉपिक्स, हर एक चैप्टर्स में क्या पढ़ना है उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि ये लेटेस्ट syllabus है। इसके अलावा मेरे चैनल पे class 8 के सारे ही Subject के syllabus आपको मिल जाएंगे, तो आप चैनल पे जाके हमारा playlist देख सकते हैं। इसमें क्लास फाइव का भी सारे Subject का syllabus है और क्लास वन का भी है। इसके अलावा मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, तो आप वहां से भी जाके चेक कर सकते हैं। तो आइए वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते और देखते हैं कि class 8 में क्या क्या पढ़ना है। तो फर्स्ट चैप्टर है हमारा क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट। इसमें फसल कैसे उगाते हैं और उसका मैनेजमेंट कैसे करते हैं उसके बारे में जानने को मिलेगा। इसमें टाइप्स ऑफ क्रॉप्स है जो कि खरीफ क्रॉप और रबी क्रॉप्स होते हैं। उसके अलावा बेसिक प्रैक्टिस बताया जाएगी फसल उगाने के, क्रॉप प्रोडक्शन के। इसमें मिट्टी तैयार करना, फिर एग्रीकल्चरल इम्प्लीमेंट्स बताए जाएंगे जैसे कि हो, कुदाली है, ये सारे क्या क्या हमें एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट्स लगते हैं उसके बारे में बताया जाएगा। फिर बीज की सिंचाई और ट्रांसप्लांटिंग, फिर एडिंग मैन्योर्स एंड फर्टिलाइजर्स, खाद वगैरह डालने के लिए बताया जाएगा। क्रॉप रोटेशन होता है कि अभी ये फसल लगी है तो बाद में दूसरी फसल लगेगी, वो बताया जाएगा। इरिगेशन है जो कि सिंचाई होती है। फिर sprinkler system and drip system के बारे में भी थोड़ा बताया गया है। एंड रिमूविंग वीड्स, जो खरपतवार हो जाते हैं खेत में उसको हटाने के लिए बताया गया है, जो क्यों इम्पोर्टेंट है। Harvesting and storage of food grains भी बताया गया है। तो फसल को काटने के बाद उसको कैसे स्टोर करना है वो भी बच्चे जानेंगे और क्यों इम्पोर्टेंट है ये। सेकेंड चैप्टर जो है वो है micro organism, friend and foe. इसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में जाना जाएगा कि वो दोस्त है या दुश्मन है, उसके क्या फ़ायदे और क्या नुकसान है। इसमें major groups of micro organism के बारे में बताया जाएगा। इसमें मेजर और इसमें major groups of micro organism के बारे में बताया जाएगा, जैसे कि बैक्टीरिया, वायरसेस, प्रोटोजोआ और कुछ फंजाई और एल्गी के बारे में भी पढ़ा जाएगा। इसमें useful and harmful micro organism के बारे में बताया जाएगा। कुछ हमारे लिए अच्छे होते हैं, कुछ हमारे लिए नुकसानदायक होते हैं। फिर इनके कारण कौन कौन सी बीमारियां होती हैं ह्यूमंस को, वो भी बताया जाएगा। और कौन कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो कि कैरियर्स के काम करते हैं।
फिर हाउस फ्लाई एंड मस्कीटो के बारे में बताया जाएगा कि मक्खी जो होती है वो कैसे बीमारियां फैलाती हैं, फिर मच्छर जो है फैलाते हैं, कैसे फैलाते हैं, कैरी कैसे करते हैं। फिर disease causing micro organism in animals and plants, तो दोनों में ही बीमारी फैलाने वाले कुछ और माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि हमें नहीं दिखते हैं, तो एनिमल्स एंड प्लांट्स में होते हैं, वो कौन कौन से होते हैं। फिर food poisoning and preservation of food बताया जाएगा कि फूड पॉइजनिंग के कारण क्या है, कैसे फूड को प्रिजर्व करना चाहिए ताकि किसी को फूड पॉइजनिंग या फिर पेट खराब नहीं हो। तो nitrogen fixation and nitrogen cycle के बारे में भी थोड़ा सा है। तो थर्ड चैप्टर जो है हमारा वो है सिंथेटिक फाइबर्स एंड प्लास्टिक्स। तो जैसा कि टॉपिक से क्लियर है, natural fibres and synthetic fibres के बारे में बताया जाएगा, जैसे कि polymers, types of synthetic fibres बताया जाएगा। टाइप्स ऑफ सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं rayon, nylon, polyester and acrylic. फिर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सिंथेटिक फाइबर्स बताया जाएगा। फिर प्लास्टिक्स जैसे कि पॉलीथीन, पॉलीविनाइल क्लोराइड जिसे कि पी वी सी बोलते हैं, और उसके बहुत सारे मटेरियल यूज़ होते हैं, Bakelite, melamine and Teflon. Teflon के बहुत सारे बर्तन बनते हैं, उसमें यूज़ होता है टेफ्लॉन। टाइप्स ऑफ प्लास्टिक्स जैसे कि thermoplastics and thermosetting plastic. Useful properties of plastic भी बताया जाएगा, इसमें बायोडिग्रेडेबल होते हैं कुछ एंड नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल्स के बारे में भी बताया जाएगा। और इम्पोर्टेंट टॉपिक ये भी है, प्लास्टिक एंड इन्वायरमेंट का रिलेशन भी बताया जाएगा, जो कि बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर जो है हमारा वो है materials, metals and non metals. इसमें एलिमेंट्स बच्चों को बताया जाएगा, types of elements, metals, non metals and metalloids. Physical properties of metals and non metals बताया जाएगा। इसमें chemical properties of metals and non metals बताया जाएगा। रिएक्शन विद ऑक्सीजन क्या होता है, रिएक्शन विद वाटर क्या होगा, एसिड एंड बेसिस के बारे में बताया जाएगा जो कि पी एच रिलेटेड रहेगा। फिर reactivity series of metals and displacement reaction of metals ये भी है। और लास्ट में इसमें टॉपिक है uses of metals and non metals. तो पांचवा नंबर चैप्टर जो हमारा वो है कोल एंड पेट्रोलियम। इसमें exhaustible and inexhaustible natural resources के बारे में जाना जाएगा, फॉसिल फ्यूल्स, कोयला और कोयला के यूज़ के बारे में जाना जाएगा। फिर प्रोडक्ट्स ऑफ कोल क्या होते हैं, जैसे कि कोल गैस होता है, कोल टार होता है एंड कोक। पेट्रोलियम Occurrence, extraction and refining of petroleum भी जाना जाएगा, कैसे उसको निकालते हैं और फिर कैसे उसको रिफाइन करके हम लोग यूज़ करते हैं। फिर फ्रैक्शन ऑफ पेट्रोलियम भी बताया जाएगा। पेट्रोलियम गैस के बारे में जानना है, petrol, kerosene, diesel, lubricating oil, paraffin wax and bitumen. फिर नेचुरल गैस के बारे में भी जानना है। Petrochemicals, energy resources of earth are limited, ये भी बताया जाएगा कि हमारे पास जो रिसोर्सेस हैं अर्थ पे वो लिमिटेड है। फिर नेक्स्ट चैप्टर है हमारा कंबशन एंड फ्लेम। तो इसमें टॉपिक्स है combustible and non combustible substances, फिर conditions necessary for combustion, combustible substances, supporter of combustion and ignition temperature, the history of matchstick भी बताया जाएगा, माचिस के बारे में history, how do we control fire, कैसे हम आग पे काबू करते हैं, टाइप्स ऑफ कंबशन क्या क्या है, रैपिड होता है, फिर स्पॉन्टेनियस होता है and explosive combustion, calorific values of fuels, flame, structure of flame, burning of fuels leads to harmful products, वो भी बताया जाएगा। सेवेंथ नंबर चैप्टर जो है वो है conservation of plants and animals. इसमें जंगल की कटाई के कारण और उसके काटने से क्या क्या नतीजे आते हैं सामने, उसके बारे में पढ़ना है। Deforestation and its causes, consequences of deforestation, conservation of forest and wild life, कैसे उसको बचाना है वाइल्ड लाइफ और फॉरेस्ट को। फिर बायोस्फीयर रिजर्व्स, उसके बारे में बताया जाएगा। Role of biosphere reserves, flora and fauna, endemic species, wild life sanctuaries, difference between wild life sanctuary and zoo, उसमें क्या डिफरेंस है। नेशनल पार्क्स के बारे में भी बताया जाएगा, difference between wild life sanctuary and national park, ये दोनों का भी डिफरेंस है। फिर एक्सटिंक्ट एंड इंडेंजर्ड स्पेसीज कौन कौन सी है, रेड डेटा बुक बताया जाएगा। माइग्रेशन, माइग्रेशन क्यों होती है, वो तो जंगल से जानवर कभी कभी शहर में आ जाते हैं, वो सारे के बारे में है। फिर रिसाइकलिंग ऑफ पेपर, पेपर को रिसाइकल कैसे कर सकते हैं ताकि जंगल में पेड़ की कटाई कम हो। फिर रिफॉरेस्टेशन के बारे में भी पढ़ा जाएगा। एट्थ नंबर चैप्टर जो है वो बायोलॉजी से है, सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शंस, जो कि बायोलॉजी में हर किसी को पढ़ना ही पढ़ना है, it's very important chapter. इसमें टॉपिक्स है डिस्कवरी ऑफ सेल्स, Parts of cell, cell membrane, cytoplasm, nucleus, mitochondria जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, cell wall, chloroplast and large vacuole, structure of plant and animal cells. Animal और प्लांट सेल्स दोनों में स्ट्रक्चर में थोड़ा डिफरेंस होता है, उसके बारे में पढ़ना है। To study plant and animal cells with microscope. इसमें माइक्रोस्कोप से प्लांट और एनिमल सेल्स, जो कि प्लांट के बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं, उसमें लीफ में केमिकल लगा के देखने का, so that you can get to know the small world. छोटे छोटे आपको मेम्ब्रेन्स उस पर दिखते हैं। फिर है प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक सेल्स के बारे में। Organism show variety in cell numbers, cell shape and cell size, cells, tissues, organs, organ system and organism के बारे में जानना है। नाइन्थ नंबर चैप्टर है वो भी बायो से है। इसमें पढ़ना है रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स। इसमें टॉपिक्स हैं मेथड्स ऑफ रिप्रोडक्शन जो कि दो टाइप के हैं, asexual reproduction and sexual reproduction. इसमें sexual reproduction in animals, human male and female reproductive system के बारे में भी जानना है, फर्टिलाइजेशन के बारे में जानना है एंड डेवलपमेंट ऑफ एम्ब्रियो। फिर differences between zygote, embryo and fetus, इसमें डिफरेंस बताया जाएगा। फिर इन विट्रो फर्टिलाइजेशन भी बताया जाएगा जो कि आर्टिफिशियल तरीके से फर्टिलाइजेशन होता है। फिर विविपेरस एंड ओविपेरस एनिमल्स के बारे में बताया जाएगा। Metamorphosis in frog and silk moth, वो भी टॉपिक है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स जिसमें कि binary fission and budding and cloning ये बताया जाएगा। टेंथ नंबर चैप्टर जो है वो है reaching the age of adolescence. इसमें बच्चों को किशोरावस्था के एज के में क्या चेंजेस होते हैं उसके बारे में डिस्कस करना है, जैसे कि adolescence and puberty, changes at puberty, secondary sexual characteristics in humans, role of hormones in initiating, जो कि बच्चों में हार्मोन्स चेंजेस होते हैं इस टाइम, रिप्रोडक्टिव फंक्शंस क्या क्या होते हैं, reproductive phase of life in humans, फिर मोनार्श एंड मेनोपॉज के बारे में बताया जाएगा, मेंस्ट्रुअल साइकिल जो कि गर्ल्स में चेंज होता है एट this as, फिर सेक्स डिटर्मिनेशन उसके बारे में बताया जाएगा, एडोलेसेंट प्रेगनेंसी के बारे में बताया जाएगा, reproductive health, hormones other than sex hormones के बारे में, role of hormones in completing the life history of frogs and insects.
तो ये थे इसके टॉपिक्स। फिर नेक्स्ट चैप्टर है फोर्स एंड प्रेशर। तो अभी जो चैप्टर्स हैं वो फिजिक्स के स्टार्ट हो गए हैं। इसमें पढ़ने हैं फोर्स, इफेक्ट्स ऑफ फोर्स क्या होता है, फिर टाइप्स ऑफ फोर्स क्या है, जैसे कि मस्क्यूलर फोर्स, फ्रिक्शनल फोर्स, फिर मैग्नेटिक फोर्स जो होता है, फिर electrostatic force and gravitational force. ये सारे फोर्स अलग होते हैं, उसके बारे में भी बताया जाएगा कैसे। फिर प्रेशर के बारे में बताया जाएगा, explanation of some everyday observations on the basis of pressure. फिर pressure exerted by liquids, pressure exerted by gases, atmospheric pressure और फिर our body and atmospheric pressure. Last में applications of atmospheric pressure in everyday life. Twelfth number chapter है वो है फ्रिक्शन। इसमें पढ़ना है force of friction, factors affecting friction, फिर क्या कारण होते हैं फ्रिक्शन के, cause of friction, surface irregularities, static friction, sliding friction and rolling friction. Friction a necessary evil, advantage and disadvantage of friction, methods of increasing friction and decreasing friction, use of wheels and ball bearings, fluid friction, उसमें friction in liquids and gases, फिर रिड्यूसिंग ड्रैग, स्ट्रीमलाइंड शेप्स। ये इसके टॉपिक्स हैं। नेक्स्ट चैप्टर हमारा साउंड। इसमें टॉपिक है sound is produced by a vibrating body, sound produced by humans, voice box और लैरिंग्स के बारे में पढ़ना है। Sound needs a material medium for propagation, we hear sound through our ears. फिर amplitude, time period and frequency of a vibration, loudness and pitch, audible and inaudible sounds, noise and music, noise pollution और उसके कारण होने वाले नुकसान के बारे में, फिर measures to control noise pollution, कैसे नॉइज़ पॉल्यूशन को, ध्वनि प्रदूषण को हम लोग नियंत्रण कर सके उसके बारे में जानना है। फोर्टीन्थ नंबर चैप्टर है chemical effects of electric current. इसमें टॉपिक्स है good conductors and poor conductors of electricity, L E D light emitting diode, Some liquids are good conductors and some are poor conductors of electricity, इसके बारे में बताएंगे कौन कौन से गुड कंडक्टर होते हैं और कौन कौन से बैड कंडक्टर होते हैं। फिर है electrolytes and non electrolytes, solutions of acids के बारे में है। फिर bases and salts are good conductors and distilled water is a poor conductor of electricity. फिर है chemical effects of electric current, electrolysis of water and electroplating. फिर फिफ्टींथ नंबर चैप्टर है वो है सम नेचुरल फिनोमिना, कुछ प्राकृतिक घटना जो होती है जैसे कि लाइटनिंग। लाइटनिंग जो होती है वो होती है ह्यूज नेचुरल इलेक्ट्रिक स्पार्क। इसमें charging by rubbing, charged objects, types of electric charges, positive charges and negative charges. फिर इंटरेक्शन ऑफ चार्जेस पढ़ना है, like charges repel and unlike charges attract, transfer of charges, electroscope, earthing, the story of lightning, lightning safety, कैसे बिजली जब कड़ाती है तो उसमें क्या सेफ्टी लेना चाहिए, लाइटनिंग कंडक्टर्स क्या क्या होते हैं, क्या क्या इसको बढ़ा सकते हैं, अर्थक्वेक के बारे में भी पढ़ना है, भूकंप के बारे में, रिक्टर स्केल पे कितना भूकंप होता है और कितना ज़्यादा होने पे प्रॉब्लम हो सकती है, तो रिक्टर स्केल एंड सिस्मोग्राफ के बारे में भी पढ़ना है। प्रोटेक्शन अगेंस्ट अर्थक्वेक भी पढ़ना है, क्या क्या प्रोटेक्शन ले सकते हैं जब भूकंप आता है तो, जैसे कि बहुत ही मोटा डाइनिंग टेबल हो तो उसके नीचे छुप सकते हो। उसके अलावा भी बहुत सारा चीज़ सेफ्टी में बताया गया बच्चों को। फिर नेक्स्ट चैप्टर जो है वो है लाइट। लाइट में टॉपिक्स है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, फिर laws of reflection of lights क्या होते हैं, formation of image by a plane mirror, plane mirror से कैसे इमेज फॉर्मेशन होता है, लैटरल इन्वर्जन क्या होता है, regular reflection and diffuse reflection क्या होता है, फिर reflected light can be reflected again, periscope, multiple images and kaleidoscope, sunlight and dispersion of light. The human eye, human eye बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, लाइट में कैसे काम करता है, लाइट से कैसे वो देख सकता है। फिर care of the eyes, eyes का कैसे केयर करना है। फिर visually challenge persons can read and write, तो ये जो होते हैं जो नहीं देख सकते वो पर्सन कैसे रीड एंड राइट करते हैं उसको बोलते हैं ब्रेली सिस्टम, तो उसके बारे में बताया गया है। सेवनटीन्थ नंबर चैप्टर है stars and the solar system, तो इसमें हमें अपने Solar System के बारे में जानना है जिसे कि सौर मंडल भी बोलते हैं हिंदी में। तो इसमें टॉपिक्स हैं celestial objects, night sky, moon and its phases. Moon के जो फेजेज होते हैं अमावस्या से पूर्णिमा तक मून छोटा बड़ा जो होता है उसके बारे में है। सरफेस ऑफ मून कैसा होता है, स्टार्स, Light year, pole star, groups of stars, फिर constellations, Ursa Major, Big Dipper और ग्रेट बेयर, फिर Orion, Cassiopeia and Leo Major. Solar system में पढ़ना है sun, planets, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune के बारे में। Asteroids, comets, meteors and meteorites, artificial satellites के बारे में पढ़ना है। एटीन नंबर चैप्टर जो है वो लास्ट चैप्टर है, pollution of air and water. इसमें टॉपिक है एयर पॉल्यूशन, एयर पॉल्यूशन के कारण क्या होते हैं, फिर एयर पॉल्यूटेंट्स जैसे कि smog, chlorofluorocarbons and damage to ozone layer. Acid rain के बारे में जानना है and damage to Taj Mahal, acid rain से ताजमहल का क्या डैमेज हुआ। फिर ग्रीन हाउस इफेक्ट भी पढ़ना है एंड ग्लोबल वार्मिंग के बारे में पढ़ना है। Steps to reduce air pollution, कैसे एयर पॉल्यूशन कम करें। फिर वाटर पॉल्यूशन के बारे में है, क्या कारण है वाटर पॉल्यूशन के, पॉल्यूशन ऑफ रिवर गंगा। फिर prevention of water pollution, potable water, purification of water, ये इसके टॉपिक्स हैं। और ये था एट्थ क्लास का science. If you want to check out the latest syllabus of class five, class one and class eight, please go and check out the playlist syllabus from my channel. Also, you can check out the link in description. Thank you for watching. Please like, subscribe, comment and share.